Hey guys, I welcome you all to GS and Law. 24 और 25 सितंबर के daily legal and polity current affairs में आपका स्वागत है। ये वीडियो एडवोकेट्स, सीए, सीएस और इन सभी प्रोफेशन से जुड़े स्टूडेंट्स के लिए भी है। और अगर आप यूपीएससी, पीएससी, जुडिशरी या फिर किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप हमसे इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे जुड़ सकते हैं और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे Quora पे पूछ सकते हैं। बात करें आज के टॉपिक्स की तो सबसे पहले Polity में हम देखेंगे कि गवर्नमेंट Advertisements के रेगुलेशन के लिए क्या कदम उठाए गए हैं in pursuance of the order of the Supreme Court. Constitution में हम बात करेंगे CLAT एग्जामिनेशन और Domicile Reservation के बारे में। अब देखिए, विजय माल्या के केस के बाद से लोन रीस्ट्रक्चरिंग का मुद्दा काफी ज्यादा सुर्खियों में है। हाउएवर, कोविड नाइनटीन पैंडेमिक की वजह से RBI ने वन टाइम लोन रीस्ट्रक्चरिंग के लिए गाइडलाइंस निकाली हैं। Criminal Law में दिल्ली हाई कोर्ट के उस जजमेंट की बात करेंगे जिसमें Deadly Weapon के ऊपर इंटरप्रिटेशन किया गया है। एंड लास्टली Civil Law में हम हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के उस सर्विस मैटर की बात करेंगे जिसमें स्पीकिंग ऑर्डर के ऊपर कोर्ट ने अपने ऑब्जर्वेशंस दिए हैं। अब देखिए, गवर्नमेंट Advertisements को रेगुलेट करने के लिए 2015 में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने मैंडेट किया था for constituting committee on content regulation in government advertisements और हाल ही में 4 सितंबर को इस कमेटी की नाइनटीन्थ मीटिंग हुई थी। इस मीटिंग के चेयरपर्सन श्री ओम प्रकाश रावत थे, जो कि former chief election commissioner of India थे। साथ ही साथ दो और मेंबर्स ने इसको अटेंड किया था, एक श्री रमेश नारायण जो कि Asian Federation of Advertising Associations के प्रेसिडेंट रह चुके हैं, और साथ ही साथ श्री अशोक कुमार टंडन जो कि प्रसार भारती बोर्ड के पार्ट टाइम मेंबर रह चुके हैं। अब देखिए, ये सब जो डायरेक्शंस हैं ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने 13 मई 2015 को दिए थे और इसी के परसुएंस में 6 अप्रैल 2016 को सेंट्रल गवर्नमेंट ने 3 मेंबर्स की कमेटी बनाई थी। यहाँ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के हिसाब से उन Advertisements को रेगुलेट करना जरूरी है जो कि गवर्नमेंट के द्वारा फंडेड होते हैं। साथ ही साथ कोर्ट ने यह भी कहा था कि ऐसे गवर्नमेंट फंडेड Advertisements गवर्नमेंट की कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल ऑब्लिगेशन से जुड़े होने चाहिए और या तो सिटीजन्स के राइट्स और एंटाइटलमेंट्स को बताने के लिए जरूरी होने चाहिए। अब देखिए, सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस के हिसाब से ये जो कंटेंट रेगुलेशन की कमेटी है ये सिर्फ सेंट्रल लेवल पे नहीं बल्कि हर एक स्टेट में होनी चाहिए और ये उस स्टेट गवर्नमेंट का दायित्व है कि वो 3 मेंबर्स की कमेटी बनाए। अब देखिए, 4 सितंबर की मीटिंग में इस बात का भी संज्ञान लिया गया कि अभी तक सिर्फ 4 स्टेट्स ने ऐसी कमेटी बनाई है जो कि हैं कर्नाटक, गोवा, मिजोरम और नागालैंड। इस चीज का संज्ञान लेते हुए कमेटी ने कहा कि विदाउट एनी रीजन जो स्टेट गवर्नमेंट्स डीले कर रही हैं इनको contempt of honourable Supreme Court माना जा सकता है। इसके अलावा कुछ स्टेट्स ने तो कमेटी के नोटिस का रिप्लाई तक नहीं दिया है।
जो कि कमेटी ने in pursuance of complaint received भेजा था स्टेट गवर्नमेंट्स को। मतलब स्टेट गवर्नमेंट्स यहाँ पर ये कर रही हैं कि अपने यहाँ तो कमेटी बना ही नहीं रही हैं और साथ ही साथ जो सेंट्रल लेवल की कमेटी है, अगर वो किसी कंप्लेंट के रिगार्डिंग उनको नोटिस भेजती है तो उसका भी ये लोग रिप्लाई नहीं कर रहे हैं। अब यहाँ पे केस का नाम है Shreyas Sinha versus West Bengal National University of Juridical Sciences और ये केस 10 सितंबर को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा डिसाइड किया गया था और ये केस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की थ्री जजेस की बेंच के द्वारा 10 सितंबर को डिसाइड किया गया था। इस केस में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर एनयूजेएस ने 30 परसेंट रिजर्वेशन प्रोवाइड किया है from next academic year in pursuance of amendment in its act तो उनको बाउंड नहीं किया जा सकता for implementing the reservation on the date जब एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट हुआ हो। इस पर कोर्ट ने कहा कि ये बात सही है कि CLAT कंडक्ट होने से पहले ही उसका अमेंडिंग एक्ट एनयूजेएस का अमेंडिंग एक्ट एनफोर्स हो गया था, लेकिन न ही एक्ट में और न ही एनयूजेएस की पॉलिसी में कहीं पर भी ये कहा गया था कि ये 30 परसेंट रिजर्वेशन का बेनिफिट एकेडमिक ईयर 2019-20 में भी मिलेगा। और इसीलिए ये देखा जाएगा कि जब एडमिशन प्रोसेस इनिशिएट हुआ, उस समय पर रिजर्वेशन पॉलिसी क्या थी और इसी वजह से एनयूजेएस एक्ट का जो अमेंडमेंट है वो 2019 के CLAT एग्जामिनेशन पे नहीं लागू होगा। अब देखिए, इस साल भी काफी लोगों ने CLAT का फॉर्म भरा होगा। हाउएवर अब से जब भी आप CLAT का फॉर्म भरिए तो अपने प्रेफरेंसेस को सेलेक्ट करने से पहले हर यूनिवर्सिटी की डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सीट्स जरूर देख लीजिए ताकि आपसे ये गलती ना हो। अब देखिए, विजय माल्या वाले केस में सबसे बड़ा मुद्दा लोन रीस्ट्रक्चरिंग का था, क्योंकि उन्होंने जो भी लोन बैंक से लिया था वो उसको पे नहीं कर पा रहे थे और फिर भी बैंक ने ऐसे लोन को बैड डेट घोषित नहीं किया था। और अगर हम ऑफिशियल रिकॉर्ड्स को देखें तो तत्कालीन फाइनेंस मिनिस्टर पी चिदम्बरम ने 2014 में सरकार बदलने से जस्ट पहले किंगफिशर एयरलाइंस के लोन को रीस्ट्रक्चर करने के लिए ऑर्डर जारी किया था। And being an officer of the court it was a very controversial decision. इसके बाद जब सरकार बदली तो लोन रीस्ट्रक्चरिंग को सस्पेंड कर दिया गया था। हाउएवर केवी कामत की अध्यक्षता में एक पांच मेंबर की कमेटी बनी थी जिसको रिकमेंडेशंस देने थे in regards to one time loan restructuring उन इंडस्ट्रीज के लिए जो कि कोविड 19 पैंडेमिक की वजह से काफी स्ट्रेस चल रही हैं। यहाँ पर सरकार ने कमेटी से कहा था कि आप सेक्टर स्पेसिफिक बेंचमार्क बनाइए कि किस सेक्टर को हम कहां तक का लोन रीस्ट्रक्चर कर सकते हैं। अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा कि केवी कामत आईसीआईसीआई बैंक के फॉर्मर चेयरमैन हैं। अच्छा, यहाँ पर जो रीस्ट्रक्चरिंग की सुविधा है वो उन बोरोवर्स को दी जाएगी जिनका एग्रीगेट एक्सपोजर 1500 करोड़ या फिर उससे ऊपर है।
यहाँ पर एग्रीगेट एक्सपोजर का अर्थ बैंकिंग से रिलेटेड है and it means total amount of money which has been borrowed from the debt market. जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो कॉर्पोरेट डेट रीस्ट्रक्चरिंग स्कीम थी उसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया था। ये डिसीजन RBI ने 1 अप्रैल 2015 को लिया था, मतलब कि starting of first financial year after the change of government. अब देखिए, विजय माल्या की ही तरह बहुत सारे ऐसे लोग थे जो अपने लोन को रीस्ट्रक्चर तो करवा ले रहे थे in order to maintain their credit scores, लेकिन जो पैसा बैंक से मिल रहा था फॉर their survival उसको अपने पर्सनल बेनिफिट्स के लिए और अपने पर्सनल अकाउंट्स में साइफन ऑफ कर लिया जाता था, जिसकी वजह से बिजनेस यूनिट्स को ये पैसा नहीं मिलता था और बिजनेसेस सफर कर रहे थे। अब देखिए, बैंक्स में सीडीआर सेल्स हुआ करते थे और ऐसी कंपनीज के प्रमोटर्स बैंक्स के सीडीआर सेल्स को अप्रोच करते थे and they used to get their loans restructured. और कभी-कभी ऐसा होता था कि ये एक से ज्यादा बार करने में सफल हो जाते थे। For example in Vijay Mallya's case regarding Kingfisher Airlines, और इसी मिसयूज की वजह से सरकार को बैंक्रप्सी कोड लाना पड़ा और अब ऐसे ज्यादातर लोग बैंक्रप्सी प्रोसीडिंग्स फेस कर रहे हैं। और बैंक्रप्सी कोड आने के बाद से RBI ने लोन रीस्ट्रक्चरिंग का प्रोसेस काफी ज्यादा स्ट्रिंजेंट बना दिया। साथ ही साथ जैसे विजय माल्या के केस में बैड लोन्स की एवरग्रीनिंग हो रही थी उसको भी रोक दिया। बट फिलहाल जो जेन्युइन केसेस हैं regarding industrial sectors which are hit by COVID nineteen pandemic, उनको एक बार के लिए लोन रीस्ट्रक्चरिंग की फैसिलिटी प्रोवाइड कराई जाएगी। अब देखिए, ये स्कीम जब इम्प्लीमेंट की जाएगी तो 31 अगस्त तक का जो भी रीपेमेंट होगा इंडस्ट्रीज के द्वारा उसको 6 महीने के लिए सस्पेंड कर दिया जाएगा। मतलब कि बिजनेसेस का जो भी ड्यू था 31 अगस्त तक का उसको फिलहाल के लिए माफ कर दिया जाएगा for a period of 6 months. इसका मतलब ये है कि मान लीजिए आपकी जो ईएमआई भरने की डेट थी वो 1 अगस्त की थी और आप उसको नहीं पे कर पाए हैं, तो अब आप इसको 1 फरवरी 2021 तक पे कर सकते हैं। अब देखिए, सबसे बड़ा चैलेंज कामत पैनल के पास ये था कि उनको ये पॉइंट आउट करना था कि कौन सी इंडस्ट्रीज कोविड नाइनटीन की वजह से स्ट्रेस फेस कर रही हैं। तो देखिए, जो मेजर सेक्टर्स हैं वो हैं retail trade, wholesale trade, roads and textiles. और दिक्कत इस बात की भी है कि कुछ सेक्टर्स ऐसे थे जो कि कोविड नाइनटीन के पहले भी स्ट्रेस फेस कर रहे थे। For example non banking financial corporations, power sector, steel sector, real estate और कंस्ट्रक्शन। अब देखिए, इस रीस्ट्रक्चरिंग के बाद आपको 2 साल तक का एक्सटेंशन प्रोवाइड कराया जा सकता है on the repayment of your loan. सवाल ये बनता है कि मान लीजिए रीस्ट्रक्चरिंग के बावजूद कोई कॉर्पोरेट डेटर डिफॉल्ट करता है तो फिर क्या होगा?
इसके लिए स्कीम के अनुसार डिफॉल्ट के केस में रिव्यू पीरियड ट्रिगर हो जाएगा। मतलब कि अगले 30 दिन के अंदर अंदर आपको जो रीस्ट्रक्चरिंग की सुविधा प्रोवाइड की गई थी उसको बैंक्स रिव्यू कर सकते हैं in case they have signed the ICA. और देखिए, रिव्यू पीरियड खत्म होने के बावजूद अगर आप डिफॉल्ट करते रहते हैं तो फिर आपके लोन अकाउंट को स्टैंडर्ड एसेट से नॉन परफॉर्मिंग असेट में डाल दिया जाएगा। अब इस केस में कोर्ट के सामने क्वेश्चन था कि क्या कट्टा या फिर country made pistol deadly weapon की कैटेगरी में आती है। केस का नाम है सोनू वर्सेस स्टेट और इस केस में ऑनरेबल दिल्ली हाई कोर्ट ने 15 नौ 2020 को ये कहा कि Deadly Weapon उसको कहा जा सकता है जो कि लीथल हो and which is likely to cause death जब उसको उसी मैनर में यूज किया जाए जैसा कि अक्यूज का इंटेंशन हो। कुल मिला के Deadly Weapon ऐसा होना चाहिए जिसकी वजह से फेटालिटी कॉज हो। इस केस में जो एपेलेंट था उसके ऊपर सेक्शन 393 एंड 398 ऑफ आईपीसी के आरोप लगे थे और साथ ही साथ सेक्शन 25 और 27 ऑफ आर्म्स एक्ट के भी आरोप लगे थे। यहाँ पर हम पीनल कोड के प्रोविजंस पे ध्यान देंगे। सेक्शन 393 बात करता है अटेम्प्ट ऑफ कमिटिंग रॉबरी और सेक्शन 398 बात करता है अटेम्प्ट ऑफ कमिटिंग रॉबरी या फिर dacoity with the use of a deadly weapon. और यहाँ पर Deadly Weapon का ही क्वेश्चन ऑफ लॉ था कोर्ट के सामने। इसके बाद सवाल ये था कि सेक्शन 398 के अंतर्गत जो फ्रेज लिखा गया है deadly weapon used in an attempt to commit robbery और डेकोइटी, क्या उसमें कट्टा या फिर कंट्री मेड पिस्टल आएगी? इस पे कोर्ट ने कहा कि Deadly Weapon केपेबल होना चाहिए टू कॉज डेथ या फिर लाइकली टू कॉज डेथ अगर उसे इंटेंडेड मैनर में यूज किया जाए। आगे कोर्ट ने कहा कि बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनको लीथल मैनर में यूज किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल आपके किचन की कटलरी, लेकिन उस केस में भी उस इंस्ट्रूमेंट को कैसे यूज किया जाएगा इसका इंटेंशन प्रूव करना जरूरी है for the purpose of section 398 of IPC. कुल मिला के कोर्ट का ये कहना था कि Deadly Weapon को कंसिडर करने के लिए दो इंग्रेडिएंट्स हैं। पहला, वो एक ऐसा वेपन होना चाहिए जो कि केपेबल हो of being used as a deadly weapon. Secondly, वो इनहेरेंटली लीथल होना चाहिए। आखिरी में कोर्ट ने कहा कि जो कंट्री मेड पिस्टल एपेलेंट के पास से बरामद की गई थी that constitutes a firearm but it can not be considered as a deadly weapon, क्योंकि वो इतनी खराब क्वालिटी की कंट्री मेड पिस्टल थी कि it could not be used for inflicting any fatal injury. इसके अलावा कोर्ट ने इस बात को भी ध्यान दिया कि जिस पर्पस के लिए एपेलेंट फायर आर्म कैरी कर रहा था उस पर्पस के लिए उसने एक बार भी उसको यूज नहीं किया।
despite of being in despair, यानी कि जब उसको पुलिस पर्सनल्स खदेड़ रहे थे तब भी उसने अपने वेपन को यूज नहीं किया। और इन्हीं सब चीजों को ध्यान में रखते हुए ऑनरेबल दिल्ली हाई कोर्ट ने इम्प्यून्ड जजमेंट को सेट असाइड कर दिया और अक्यूज की सेंटेंस को भी रिड्यूस कर दिया। मतलब कि उसको पूरी तरीके से एक्विट नहीं किया गया, बट जो सेंटेंस ट्रायल कोर्ट के द्वारा अवार्ड की गई थी उसको कम कर दिया गया। 10 सितंबर को हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट ने एक सर्विस मैटर केस में स्पीकिंग ऑर्डर के ऊपर अपना इंटरप्रिटेशन दिया। केस का नाम था Hemant Kumar versus state of HP. यहाँ पर एक मेडिकल ऑफिसर के द्वारा पिटीशन फाइल की गई थी under article 226 before the Himachal Pradesh high court, but court ने इस पिटीशन को डिसमिस करते हुए ये कहा कि मेडिकल ऑफिसर दूसरे एम्प्लॉइज के साथ इक्वेट नहीं किए जा सकते, specially in regards to wilful absence from service, क्योंकि ऐसे एब्सेंस की वजह से काफी सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस देखने को मिलते हैं as compare to other employees. Case के फैक्ट्स की बात करें तो पेटिशनर एक मेडिकल ऑफिसर था who was appointed in a rural area. अच्छा, पेटिशनर को खुद को रिप्रेजेंट करने की अपॉर्चुनिटी दी गई थी, but disciplinary authority was dissatisfied and the petitioner was dismissed from his services. इसके बाद पेटिशनर ने ऑनरेबल हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के सामने ही एक अपील फाइल की थी, बट ये अपील डिसमिस हो गई। इसके बाद इन्होंने इंस्टेंट पिटीशन दायर की in the nature of certiorari and mandamus. अब देखिए यहाँ पर पेटिशनर का मेन आर्ग्यूमेंट ये था कि जो डिसिप्लिनरी अथॉरिटी ने ऑर्डर जारी किया था it was bad in law और वो एक नॉन स्पीकिंग ऑर्डर था। इसके अलावा पेटिशनर ने पनिशमेंट के क्वांटम पर भी सवाल उठाते हुए कहा कि the punishment imposed upon him was disproportionate in regards to his alleged misconduct. यहाँ पर कोर्ट ने मेनली तीन चीजों पे डिसाइड किया। पहला तो पावर ऑफ जुडिशियल रिव्यू। इसके ऊपर हाल ही में हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें scope of judicial review in service matters के ऊपर बात की गई थी और ये एक सेटल्ड प्रिंसिपल ऑफ लॉ हो गया है कि डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स में हाई कोर्ट एक एपेलेट अथॉरिटी की तरह काम नहीं कर सकती और उसको सिर्फ इतना देखना होगा कि जो डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स हैं वो सेंट्रल सिविल सर्विसेज रूल्स के अंतर्गत कंडक्ट की गई हैं। यहाँ पर जो पेटिशनर का कहना था कि डिसिप्लिनरी अथॉरिटी का जो ऑर्डर है वो एक नॉन स्पीकिंग ऑर्डर है बिकॉज बहुत ही समरली पेटिशनर के केस को डिसाइड कर दिया गया है। इस पे कोर्ट ने कहा कि ऐसा जरूरी नहीं है कि लेंदी ऑर्डर्स ही स्पीकिंग ऑर्डर्स हों और स्पीकिंग ऑर्डर्स को सिर्फ एक ही कंडीशन फुलफिल करनी होती है, दैट इज उसमें यह बताना होता है कि डिसिप्लिनरी अथॉरिटी के ऑर्डर के पीछे रीजंस क्या थे and such order can be brief.
तो ये था हमारा एनालिसिस 24 और 25 सितंबर के daily legal and polity current affairs का। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इन टॉपिक्स में से जो भी टॉपिक आपको पसंद आया है, उसको आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। And we will make a dedicated detailed video on such topic. इसके अलावा इस वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा। और हाँ, please don't forget to like, share and subscribe. Thank you. जय हिंद।